हेलो वाइटीज, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज की वीडियो में हम डिस्क्राइब करने वाले हैं ऐसी पांच किताबें जो लाइफ के पांच स्ट्रीम्स को आपके लेवल में समझाएंगे। और ये सारी की सारी बुक बिगिनर्स के लिए भी है और एडवांस लेवल जो पढ़ना बहुत पसंद करते हैं उनके लिए भी है। तो सबसे पहले इस बुक में हमने रखा है सीरीज़ में एक स्पिरिचुअलिटी बुक जो कि आपके सबकॉन्शियस ब्रेन को समझाएगी और आप उसकी एनर्जी को कैसे यूज़ कर सकते हो, नेचर की एनर्जी को कैसे यूज़ कर सकते हो और लाइफ में फोड़ सकते हो। उसके अलावा हमने एक इसमें नॉवल रखी है। अगर आप रोमांटिक थ्रिलर नॉवल पसंद करते हो तो भैया एक बेस्ट सेलर नॉवल हमने आपके लिए नई नई लाई है। उसके अलावा हम इसमें एक ऐसी बुक रखें जो इसे कि स्टूडेंट की लाइफ को पूरी तरीके से भरेगी। मतलब हमारे लाइफ में क्या हो रहा है कि एक्चुअल में हमें इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए थी और सब्जेक्ट की, लाइफ के लेसन्स की, बट नहीं मिल रही है। उसके लिए एक किताब है और एक तो टाइम मैनेजमेंट के ऊपर किताब है और एट the end एक इन्वेस्टमेंट के ऊपर किताब है। तो एक एक करके सारी की बात करते हैं। सबसे पहले अपन एक बुक बात करते हैं जिसका नाम है the secret. ये आपके सबकॉन्शियस ब्रेन के बारे में समझाएगी कि उसको उसकी एनर्जी को अपन कैसे यूज़ कर सकते हैं, नेचर की एनर्जी को कैसे यूज़ कर सकते हैं। हम किसी काम, जैसे हम बार बार किसी काम को करते हैं, बार बार फेल हो जाते हैं यार। हम को एग्जाम दे रहे हैं और भैया हमारा एग्जाम ही क्रैक नहीं हो रहा है, तो हम किन किन बातों का गलती करते हैं, हम उसमें क्या क्या चीज़ ऐड कर सकते हैं उसके अलावा। या फिर हम, मेरा एक सपना है कि भैया मेरे पास एक बढ़िया सा बंगला हो तो मैं उसे कैसे एक एफर्टलेस एफर्ट डाल करके पा सकता हूँ। चीज़ें समझ नहीं आई होगी, बट the secret में लाइफ के सारे रहस्य बताए गए हैं कि अगर बीमार है इंसान, परेशान है, कुछ भी है, उसको कोई भी लाइफ की प्रॉब्लम है, वो कैसे उससे दूर पा दूरी पा सकता है। तो अगर आपके लाइफ में कोई इस तरीके की कंडीशन वाला हो तो उसके लिए ये बुक जरूर आप गिफ्ट कीजिएगा। हमारे लिस्ट की सेकंड बुक है मोस्ट इंपॉर्टेंट, मेरी फेवरेट, chanakya niti. इसमें आपको पैसे, स्टूडेंट की लाइफ, एक टीचर की लाइफ, या फिर एक लड़की की लाइफ, या आपके वाइफ की लाइफ, या फिर आपके हस्बैंड की लाइफ, या एक राजा की लाइफ, या आप एक लीडर की लाइफ, एक इन्वेस्टर की लाइफ, एक बिजनेसमैन की लाइफ, सारी चीज़ की इंफॉर्मेशन दी गई। मतलब लाइफ की हर एक स्ट्रीम की इंफॉर्मेशन चाणक्य के हिसाब से जो हो सकती थी उन्होंने इसका दिया है। तो भाई ये तो at the end one of the best book है। आप इन सारे बुक्स में से कोई एक बुक लो मत लो, बट लाइफ की जो बेसिक लेसन तो सिखा रही है उसको तो आपको पढ़ना जरूर चाहिए। संस्कृत में है, उसके साथ एक्सप्लेनेशन हिंदी में भी है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। आपके सारे रीजनल लैंग्वेज में ये बुक अवेलेबल है, तो सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी हमारे पास एक ऐसी बुक है जिसका नाम है eat that frog. ये बुक आपके टाइम मैनेजमेंट को सिखाती है। एट the end हमें और आपको भी मालूम है टाइम मैनेजमेंट जैसी कोई चीज़ें नहीं होती है, सिर्फ सेल्फ मैनेजमेंट होता है और उसी सेल्फ मैनेजमेंट को ये समझा रही है। नाम बस टाइम मैनेजमेंट दे दिया। इसमें एक हर एक एग्जाम्पल को समझाने के लिए अच्छी चीज़ यूज़ किया गया, that's frog. आप अगर अपने लाइफ में कुछ करना चाहते हो तो अपने फ्रॉग को सबसे पहले खा लो, मज़ा आता है पढ़ने में। और बहुत सारे जो प्रोस्टिकेनेशन यानी हम पढ़ते पढ़ते किसी चीज़ में खो जाते हैं, तो उसके इक्कीस तरीके दिए गए हैं कि आप उससे कैसे बाहर निकल सकते हैं। तो हमारे पास नेक्स्ट बुक है चेतन भगत द्वारा लिखी गई one of the best seller recent book four hundred days. ये एक ऐसी थ्रिलर भरी कहानी है जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा रोमांचित करेगी। मतलब अगर आप इस बुक को पढ़ना चालू कर देते हो तो एट the end मैं बोलूँगा आखिरी तक जब तक आप नहीं पढ़ लेते तो आपके मन में सस्पेंस चलता रहेगा, आप चीज़ों को रियलिस्टिक इमेजिन कर पाओगे। और चेतन भगत की यही राइटिंग स्किल दुनिया में उनको one of the best seller writer के नाम से बनाती है। ठीक है, तो इसकी थोड़ी सी फ्रेमिंग है कि एक छोटी सी बच्ची रहती है जिसका कोई किडनैप कर लेता है और बाद में उसी को ढूंढने की पूरी कहानी इसमें दी गई है। लव, रोमांस, थ्रिलर, इसके बाद सस्पेंस और जो छोटी छोटी कॉमेडी है, सब कुछ से भरी हुई ये किताब है और मेरी वन ऑफ the favourite किताब है अगर नॉवल बेसिस पे बात करेंगे, जो मैंने पर्सनली खुद पढ़ रखा है। सकते हो। हमारे पास लास्ट और एंड एक किंग बुक है यार, अगर आप हर्षद मेहता में बिलीव करते हो, rich dad poor dad. ये बुक आपको सबसे पहले एक एजुकेशन सिस्टम में डिफरेंस समझाएगी कि यार बच्चों को कैसी एजुकेशन दी जानी चाहिए स्कूल में, क्योंकि स्कूल उन्हें एक एम्प्लॉय बनाने की कोशिश कर रही है। यानी वो एक जैसे हम लोग स्कूल में काम पढ़ेंगे अच्छा खासा तो हमें माइक्रोसॉफ्ट, गूगल ये छोटी मोटी कोई कंपनी में या बैंक वगैरह में जॉब मिल जाएगी, तो हमें ये जॉब दिला रही है। But at the end education का एक बेसिक नियम है कि वो जॉब क्रिएटर बने। तो हमारे क्लास का कैसे एक गधा लड़का सबसे बड़ा अमीर आदमी बनता है हमारे क्लास में और सबसे होशियार लड़का उसी लड़के के अंडर काम करता है। ये बातें इस किताब में दी गई हैं भैया। मतलब इसको पढ़ने के बाद ना इंसान एक इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहेगा, इन्वेस्टमेंट क्यों करना चालू कर देना चाहिए। रियल इस्टेट हो, स्टॉक मार्केट हो, गोल्ड हो, एफ डीज हो या फिर शेयर कैपिटल्स हो, किसी में भी क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए, सारी बातें दी गई है। तो इस लिस्ट की कौन सी बुक आपको सबसे बेहतरीन लगी यार, एक बार कमेंट करना, ठीक है। और मिलते हैं अगले वीडियो में जल्द ही। ये सीरीज़ आपको कैसा लगा एक बार भैया कमेंट करना, उससे मेरे को प्रोत्साहन मिलता है और ऐसी तरीके की वीडियो बनाने के लिए। हाँ, हमारा सेकंड वाला चैनल है जिसमें अपन ने कुछ ऑडियो बुक्स रखा है, तो अगर आप audiobook इंटरेस्टिंग है तो यार उस चैनल पे जाओ यार, चेकआउट करो, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, और अगर बुरा लगे तो डिसलाइक, और अपने दोस्तों के साथ रिकमेंड करना यार। तो नया नया चैनल है तो सपोर्ट सिर्फ आपका ही है, ठीक है। हमारे पास ज़्यादा फंडिंग वगैरह तो है नहीं कि हम एट the end बड़े बड़े कंपटीटर्स को दे सकें, पर आपको प्यार बहुत है हमारे साथ। तो मिलते हैं हमारे और आपके audiobook वाले चैनल पे भी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट बॉक्स में है, चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you, bye bye. हमारे और आपके साथ बने रहने के लिए अब हमारी इस फैमिली में the book.